नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज हम बात करेंगे कि कुम्बराशी वाले हो जाओ सावधान नहीं तो किसी बड़ी मुसीबत में फस जाओ दोस्तों नक्षत्रों गरहों के अनसार अगर देखा जाए तो कुम्बराशी वालों पर शनी की साड़े साती चल रही है और इस साड़े साती के चलते आपको परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है और आप खुदी इस परेशानी को देख पा रहे हैं क्योंकि कर्म शेत्र पर साड़े साती की दशा आपको परिशानी में डाल रही है, लेकिन शनिकरित राशी के लोग बहुत परिशान है और धनकिस्तिती भी खराब हो रही है लेकिन इस राशी के जातकों की यह समस्याइं कब तक रहेंगी और कब तक यह समस्या चलेगी आज इसके बारे में बात करेंगे और किसी सावधानी को रखना है तांकी परेशानी से बचा जा सके और जीवन को सुखी सम्रिद बनाया जा सके चलिए इस पर बात करते हैं दोस्तों कुम राशी वाले जातकों के बारे में अगर देखा जाए तो इस राशी वाले जातक बेहद ही ताकतवर और द्रिड इच्छा शक्ती और अपने स्वामी होते हैं और कोई आपसे कारिय करवाले ऐसा आसंबव है उम्र के साथ आपकी सवलता बढ़ती है लेकिन जून में आने वाला समय बेहद ही परेशानी में डालने वाला है और समय में अपने आपको पासकते हैं क्योंकि कुछ कमियों के कारण आप अपनी समस्याओं को बढ़ा लेते हैं जैसे किसी पर जल्दी से विश्वास कर जाना या हर काम को बिना सोच विचार के कर देना आपको परेशानी में डालता है इसलिए आप सबसे पहले इन कामों पर ध्यान दें और जल्दबाजी नेक करें और सोच विचार के बाद समय लेकर निर्णे ले ताकि परेशानी से बचा जाए कुम्ब राशी वाले के लिए जून का मीना बेहत सतर्क रहने का है क्योंकि इस समय आप बहुत अधिक लापरवा होने वाले हैं और जिसका नुकसान आपको उठाना पड़ सकता है इसलिए सतर्क रहे दोस्तों आपकी राशी स्थिर है काल चक्र की ग्यार्मी राशी है और आपके देवताशनी है जो आपको परेशानी को हरने वाले हैं क्योंकि अक्सर देखा गया है कि आप अपने निर्णे पर अडिग रहते हैं और किसी व्यक्ति के बारे में जो धारणा बनती है वो बन जाती है और बदल नहीं सकते लेकिन शनी देव आपको इस मानसिक्ता से बाहर निकालेंगे तांकि आप किसे के बारे में गलत समझनाग बना कर नुकसान न उठाएं और अपनी परेशानी को नैबढ़ाएं इसके लिए शनीवार के दिन शनी देव को तेल इत्यादी अवश्य दान करें तांकि जून माह में आने वाली परेशानियों को जल्द ही खतम किया जा सके दोस्तो कुम्भराशी वाले जातकों को एक जून से 30 जून तक ध्यान देना जरूरी है क्योंकि इस महा आपको धन की आनी होने के संकेत मिल रहे हैं क्योंकि जोती शास्तर के गोचर के अनसार महादशा और अंतदशा का परभाव देखा जाएगा जो आपको नुक्सान की और ले जाएंगे लेकिन स्वय का विश्वास आपको इस नुक्सान से बचाएगा और आप समस्याओं से बचे रहेंगे इन दिनों आपको धन पर बेहत नजर रखनी होगी क्योंकि अधिक खर्च आपको परेशानी में डाल सकता है लेकिन अगर आप नौक्री में हैं तो सीनियर लोग आपके पक्ष में रहेंगे और व्यवसाई करने वाले हैं तो आपके व्यवसाई में वृद्धी आप खुद देख पाएंगे लेकिन सबसे बड़ी बात 15 तारीक तक सूर्य बुद्ध शुक्र की करम शेत्र पर द्रिष्टी है और इसका सीधा सा मतलब है कि जिस कारिये में आप हैं और जिस कारिये को करना चाहते हैं उसमें बेहत सफलता मिलेगी और लाभ भी मिलेगा लेकिन जून मा में आप सुबह स्नान आदी के बाद सफेद चंदन का तिलक लगाएं क्योंकि रिलेशनशिप को डिस्टर्ब करने के स्थिती में रोक लगेगी जल में काले तिल के साथ गंगा जल मिलाकर शिवलिंग पर अरपित करके चंदन का टीका भी लगाएं ऐसा करने से जून मा में आने वाली मुसीबतों से बचा जा सकेगा और भागे आपका बदल सकेगा तो दोस्तों इस तरह से कुम्बराशी वालों के लिए जून मा बेहद ही सुख़द होएगा और अगर आप सचेत रहते हैं तो आपको परिशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा तो दोस्तों ये था आज की कुम्बराशी के लिए विशेश कल फिर मैं कुछ नए नुसके कुछ नए उपाई ले कराऊंगा तब तक के लिए मेरे चनल को लेक्शेर और सब्सक्राइब करना भूलें थेंक्यू